वही मेरे प्यारी यूट्यूब फैमिली सो वीडियो शुरू करने से पहले एक छोटी सी चीज़ है। हमारी यूट्यूब फैमिली के एक मेंबर है जिनका नाम है वेदांत। सो, वेदांत ने मुझे मॉर्निंग में मैसेज करके एक वीडियो भेजा। उन्होंने कहा भाई आपके लिए एक इंट्रो बनाया हुआ है। तो वेदांत के इंट्रो के साथ ही शुरू करेंगे इस वीडियो को। और बताना कि कैसा आपको इंट्रो लगा। और वेदांत के चैनल का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। और वेदांत आपको दिल से thank you so much आपके प्यार के लिए। सो, वेदांत के इंट्रो के साथ करते हैं वीडियो को शुरू। हे मेरे प्यारे यूट्यूब फैमिली, कैसे हो आप सभी? I hope आप सभी बहुत अच्छे होंगे दोस्तों। और फाइनली एक नया और बहुत ज़्यादा नॉलेजेबल वीडियो लेके आ चुका हूँ, क्योंकि जो चीज़ आज मैं आपको वीडियो में बताने वाला हूँ मतलब one of the best and एक सुपर ट्रिक आप कह सकते हैं Google Ads में। अगर आप इस चीज़ को जानते हो तो आप अपने कैंपेन को 0.67 के ऊपर भी आप अप्रूव करवा सकते हो, वो भी 15 से 20 मिनट में। पूरा प्रूफ के साथ दिखाने वाला हूँ कि किस तरह से आप ये चीज़ें कर सकते हो। मतलब बहुत रेयर बंदे इस चीज़ को जानते हैं, स्पेशली जो डिजिटल मार्केटिंग में काफ़ी अच्छा करते हैं, काफ़ी अच्छे लेवल पे हैं, वो इस चीज़ के रिगार्डिंग जानते हैं। और कुछ यूट्यूबर इस चीज़ के बारे में जानते हैं, लेकिन कोई भी आपके साथ शेयर नहीं करना चाहता है, क्योंकि अगर आप इस चीज़ को जान जाओगे तो आप Google Ads से अच्छे व्यूज़ ले सकते हो, बहुत अच्छा रिस्पॉन्स आप ले सकते हो और खुद अपना एक यूट्यूब चैनल को अच्छे से एस्टेबलाइज कर सकते हो। क्योंकि जैसा आज का टाइम है ना दोस्त, हर कोई बाहर से आपको अच्छा बोलेगा, लेकिन सभी यही चाहते हैं कि ये बंदा मेरे लेवल के पास ना पहुंचे, कि अगर ये मेरे लेवल के पास पहुंचेगा तो मेरी ऑडियंस इसकी वीडियोस देखेगी, मेरी ऑडियंस उस तरफ जाएगी। तो दिखावा हर कोई करता है, लेकिन सच कहूँ ये वीडियो <laughs> मैं भी बहुत बार सोचा, लेकिन मुझे लगा कि फाइनली आप में से बहुत सारे ऐसे बंदे हैं जो Google Ads पे अपने पैसे इन्वेस्ट कर रहे हैं, लेकिन उनको अच्छा रिजल्ट नहीं मिल रहा है। सो पूरा समझाने वाला हूँ किस तरह से आप इन चीज़ों को आराम से कर सकते हैं। बहुत ईजी है Google Ads में, थोड़ी सी चीज़ें अगर आप समझ जाएं तो। एक चीज़ आपको पता है, हम अपने जितने भी नए यूट्यूब फैमिली के मेंबर्स होते हैं, जितने भी सब्सक्राइबर्स होते हैं, उनके लिए नई नई चीज़ें करते रहते हैं। तो जिस बंदे का फर्स्ट कमेंट होता है हमारी वीडियोस पे डेली, तो उस बंदे को हम अपने नेक्स्ट वीडियोस में फ्री प्रमोट करते हैं, उसके चैनल को लिंक डिस्क्रिप्शन में देते हैं और एक कम्युनिटी टैब पे डालते हैं। तो कल जिस बंदे का फर्स्ट कमेंट था, सो उनका अभी आपको स्क्रीन पे दिख जाएगा, अपना अड्डा 1.2 मिलियन। सो उनके चैनल को मैंने जाके चेक किया, बहुत अच्छी वीडियोस बनाते हैं, तो लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। तो उनके चैनल पे जाके पूरा प्यार दिखाना और उनके चैनल को जरूर सब्सक्राइब करके घंटी बजा देना, क्योंकि जब आपका नंबर आए तो आपको भी पूरा प्यार मिले। जो भी आपका ड्रीम यूट्यूब पे आप लेके आए हैं उस चीज़ को अचीव करने में काफ़ी हेल्प आपको मिलेगी इससे, क्योंकि स्टार्टिंग में काफ़ी चीज़ें होती हैं, मुझे पता है क्या होता है, व्यूज़ नहीं आते, सब्सक्राइबर्स नहीं आते, फ्रस्ट्रेशन होती है। तो इन सभी चीज़ों का सॉल्यूशन मैं आपके लिए लेके आता हूँ, क्योंकि अपना ड्रीम है कि सभी को साथ में लेके चलना है। जो चीज़ें खुद को पता है, आप सभी को उन सभी चीज़ों से, मतलब उन चीज़ों के बारे में बताना, क्योंकि यूट्यूब में आपने देखा होगा ऐसा किसी ने नहीं बताया था कि यूट्यूब चैनल सेल होते हैं, मतलब आप वॉच टाइम परचेज कर सकते हैं, वो जो कि मोनेटाइजेशन में आ, मतलब एलिजिबल होता है, मतलब काउंट होता है, सब्सक्राइबर्स परचेज कर सकते हैं। ऐसी चीज़ें कोई भी आपके साथ शेयर नहीं करना चाहता है, लेकिन आपका भाई आपके साथ हर एक चीज़ शेयर करने वाला है।
सो, डेस्कटॉप में चलता हूँ, किस तरह से मैंने सारी चीज़ें की है और पूरा वीडियो ए टू जेड हर एक सेकंड आपके लिए मैं पॉइंट टू पॉइंट अपना बेस्ट एक्सपीरियंस शेयर करने वाला हूँ, जो 10 साल से सॉरी 10 महीने से इस पे कंटिन्यू Google Ads पे सीखा है और किस तरह से मैंने जो इसमें जो सी पी था कॉस्ट पर व्यू 0.01 तक लेके गया था, तो सारी डिटेल में चीज़ें मैं बताने वाला हूँ। तो वीडियो में लास्ट तक बने रहना और लास्ट में एक चीज़ बताने वाला हूँ, अगर आप उस चीज़ को करेंगे तो 100% आपको one of the best result मिलेंगे और आप अपने चैनल पर जो भी ड्रीम लेके आए हैं उस चीज़ को आप पूरा करेंगे। सो, एक प्यारे से इंट्रो के साथ करते हैं वीडियो को शुरू दोस्तों।
सो दोस्तों अपने प्यारे लैपटॉप की स्क्रीन पे आ चुके हैं और सभी का इसी तरह से ओपन होता है ना, जो Google Ads का अकाउंट होता है, चाहे आप फ़ोन के डेस्कटॉप में ओपन करते हैं, ठीक है, और या आप लैपटॉप में करें। मैं अभी लैपटॉप में कर रहा हूँ क्योंकि फ़ोन में खुद रिकॉर्ड करता तो वो उस तरह से क्लियर नहीं दिखता है, मुझे उसको थोड़ा लैंडस्केप में करना पड़ता है। लैपटॉप में आप बेटर अंडरस्टैंड कर पाएंगे। तो अभी मैंने एक न्यू अकाउंट क्रिएट किया है, मतलब मैं आपको ये मेथड बताने वाला हूँ, कोई भी यूट्यूबर आपको कभी इस चीज़ को रिवील नहीं करेगा। जैसे ही आप न्यू अकाउंट के ऊपर क्लिक करते हैं ना, आपके सामने कुछ इस तरह से आ जाता है। मतलब मैक्सिमम जो बंदे होते हैं सभी एक ही के ऊपर क्लिक करते हैं, create a campaign without a goal guidance, सभी इसी के ऊपर क्लिक करते हैं। लेकिन आज आपको इसके ऊपर क्लिक नहीं करना है क्योंकि ये वो मेथड नहीं है जिसमें आप सबसे कम सीपीबी में व्यूज़ ले सकते हैं, क्योंकि इसमें जो कैंपेन होता है दोस्तों वो 0.10 के ऊपर हमेशा अप्रूव होता है। लेकिन जो अभी बताने वाला हूँ इस पर product and brand awareness इस तक की पूरा बताने वाला हूँ कि इसमें आपने किस तरह से अपना कैंपेन लगाना है ताकि आपका 0.67 में भी आपका कैंप जो आपका है वो अप्रूव हो जाए। सो, इस तरह से जब आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे नेक्स्ट वीडियो खुद आ जाएगा और आपने इन्फ्लुएंस कंसिडरेशन के ऊपर ही रह के आपने इसको नेक्स्ट कंटिन्यू के ऊपर क्लिक करना है। तो ये नॉर्मल जैसा आप दूसरे कैंपेन क्रिएट करते हो ना दोस्तों, सेम ये उसी तरह से ओपन हो जाएगा। तो जस्ट सेम आपने देखो, अगर फर्स्ट मैंने वहाँ पे क्लिक किया, बैक गया, तो अभी इसको कंटिन्यू करके आगे प्रोसीड करते हैं। सो इस तरह से आपने इसमें कर लेना है। देन नेक्स्ट जैसे ही आप कैंपेन नेम के ऊपर हमने क्या सेट करना है, मतलब अगर आपके फ़ोन में बहुत सारे कैंपेन्स होते हैं तो आपने जस्ट एक सिंपल सा कोई भी नाम यहाँ पे फिल कर देना है ताकि आप डायरेक्टली उसी नाम के ऊपर क्लिक करें। सो मैं Google Ads लिख देता हूँ और Google Ads लिखने के बाद मैं यहाँ पे स्लैश ला के अपना जो मेरा नाम है सौरभ, तो वो लिख देते हैं। सो दोस्तों अभी थोड़ा जुकाम हो चुका है तो गला बैठ चुका है हल्का हल्का, नाम लिख देते हैं। और इसके नीचे जो बिड स्ट्रेटजी है उसमें हम मैक्सिमम सीपीबी ही रहेगा क्योंकि इसमें हमें सीपीएम का ऑप्शन नहीं मिलता है, कॉस्ट पर थाउजेंड का ऑप्शन नहीं मिलता है। तो इसमें मैक्सिमम सीपीबी ही ऑलवेज टारगेट होता है। तो नीचे बजट और यहाँ पे कैसे सेलेक्ट करना है, मुझे बहुत सारे बंदे ये चीज़ पूछते हैं, वो आपके बजट के ऊपर डिपेंड होता है दोस्तों। अगर आपका बजट पाँच सौ हज़ार रुपये है तो आप डेली के ऊपर लगाइए और कम से कम पचास से सौ रुपये के बीच में उसको रखिए, है ना। अगर आपका बजट दो हज़ार से ऊपर है तो डेली के सॉरी टोटल के ऊपर लगाइए, ठीक है। सो अभी मैं इसको हंड्रेड के ऊपर लगा के ही प्रोसीड करूँगा आगे, ठीक है। और इसके बाद जो नेटवर्क्स में आपको ऑप्शन दिख रहा है दोस्तों, तो आपने यहाँ किसी भी चीज़ के साथ कोई छेड़खानी नहीं करनी है, इसको आगे इसी तरह से प्रोसीड कर देना है। और आगे जो कंट्री आप जिसमें हिट करना चाहते हैं आपने उस कंट्री को यहाँ पे सिलेक्ट करना है। और लैंग्वेज में तो मैं अपना हिंदी ही रखूँगा भाई, हिंदी हमारी मातृभाषा है और हिंदी ही हमारी वीडियोस में होती है। और इसके नीचे जो है हमने करना है एक्सपेंडेड इन्वेंट्री या स्टैंडर्ड इन्वेंट्री, क्योंकि ऐसा नहीं स्पेसिफिक कि हम हर टाइम ही एक्सपेंडेड करें, लेकिन एक्सपेंडेड को ज़्यादा प्रेफर करता हूँ, आपके कंटेंट के ऊपर भी डिपेंड करता है। और नीचे एक्सक्लूडेड टाइप एंड लेवल्स पे आपने इन दोनों को क्लिक करके नीचे वहाँ उसको अनटिक करना है, है ना। ये नॉर्मल दूसरे उसी तरह से कैंपेन क्रिएट होता है जो दूसरी तरफ होता है। जो मेन चीज़ है लास्ट में इस तरह से रखनी है, क्योंकि मैं इसी तरह से प्रॉपर अपने कैंपेन्स क्रिएट करता हूँ। और जो मेरा Google Ads का कोर्स है उसमें मैंने सारी चीज़ें डिटेल में स्टेप बाय स्टेप बताई हुई हैं, बहुत अच्छा है। सो भी बंदा परचेज़ करना चाहता है डायरेक्टली Instagram पे मैसेज करे, जिसका ट्रिपल नाइन कॉस्ट है, तो काफ़ी अच्छा और इफेक्टिव है। और अभी आपने सेम इसी तरह से करना है। जो एड शेड्यूल में है दोस्तों, ये क्या चीज़ होती है, एड शेड्यूल में होता है जैसे किसी बंदे को लगता है कि मेरा इस स्पेसिफिक टाइम के ऊपर जो मेरा बजट है, कैंपेन है, वो कम सीपीबी में आ रहे हैं, तो आप यहाँ पे एक स्पेसिफिक टाइम टारगेट कर सकते हैं दिन में, चाहे आप कितने भी इसमें हिट कर सकते हैं। जैसे एक बजे से तीन बजे के बीच में अगर आपको लगता है कि इस ड्यूरिंग मेरे कम सीपीबी जा रहा है, तो आप उस टाइम अकॉर्डिंगली यहाँ पे एडजस्ट कर सकते हैं और ऐड के ऊपर क्लिक करके ये सारी चीज़ें आप कर सकते हैं अगर आपको पता है। अगर आप नए हैं तो इस चीज़ को ज़रा भी मत करिए, तो मैं इसको अभी स्किप करता हूँ क्योंकि मुझे पता है मैक्सिमम जो लोग वीडियो देख रहे हैं वो बिगिनर्स होंगे, एक आधी बार उन्होंने यूज़ किया होगा लेकिन अच्छा रिजल्ट नहीं आया होना। तो नेक्स्ट में इसके बाद जाएंगे दोस्तों, तो वहाँ पे आपको डेमोग्राफिक्स में जाना है। और इससे पहले हम अपने ऐड ग्रुप का नाम भी चेंज कर लेते हैं। ऐड ग्रुप का नाम आपने सेम वही रख सकते हैं जो ऊपर रखा था, या कुछ और भी रख सकते हैं, ठीक है। और इसको मैं Google Ads और सौरभ ही लिख देता हूँ। तो दोस्तों इसके बाद जो नीचे हम डेमोग्राफिक्स में जाएंगे ना, तो डेमोग्राफिक्स में बताने वाला हूँ कि आपको कौन सी ऑडियंस ऑलवेज हिट करनी है जिससे आपको ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइबर्स और ज़्यादा से ज़्यादा इंगेजमेंट आपकी वीडियोस के ऊपर आए। तो मैं ऑलवेज जो टारगेट हिट करता हूँ अट्ठारह से चौंतीस साल की एज में करता हूँ, क्योंकि जो ये ऑडियंस होती है सबसे ज़्यादा जोशीली और एक्टिव होती है, तो मैं इसी को हिट करता हूँ। और वहाँ पे अननोन का ऑप्शन को अनटिक करना है, क्योंकि जिस बंदे ने अपना जीमेल लॉगिन नहीं किया होगा वो, वो भी बंदा आपके अननोन कैटेगरी में आकर आपकी वीडियोस को वॉच कर सकता है। और ब्राउज़र में जाकर यहाँ पे सर्च पे आपने दोस्तों मैक्सिमम बंदे यही करते हैं कि सोशल मीडिया एंथुसियास्ट ही सभी पे टिक कर देते हैं, लेकिन आपने हमेशा कभी भी ऐसा नहीं करना है। जो आपकी वीडियो कैटेगरी है ना, आपने उसी को हिट करना है। सो कीवर्ड से ज़्यादा मैं आपको स्पेसिफिकली यही प्रेफर करता हूँ कि आप ऑडियंस पे ज़्यादा जाएँ, इससे आपकी जो रीच है वो ब्रॉड होती है और आपको बहुत अच्छे सब्सक्राइबर्स वहाँ से आ सकते हैं।
और कीवर्ड्स को डिसलेक्ट करते हैं, मतलब इसको नहीं लगाना। और प्लेसमेंट्स में हम क्या करते हैं दोस्तों, प्लेसमेंट्स में स्पेशली हमारा काम होता है कि हम स्पेसिफिक किसी यूट्यूब चैनल को हिट कर सकते हैं, स्पेसिफिक वीडियोस को हिट कर सकते हैं। जैसे हमारे अक्ष भाई हैं, अगर हम अक्ष भाई की चैनल पे वीडियोस दिखाना चाहते हैं, मतलब इनके वीडियोस को कोई बंदा वॉच कर रहा होगा तो उनकी वीडियोस के नीचे हमारा ऐड दिख जाएगा, या कोई बंदा इनका नाम सर्च करेगा तो तब हमारा ऐड शो हो जाएगा। तो इससे जो हमारी ऑडियंस है वो नैरो हो जाती है। जैसे मैं अभी अपना नाम सर्च करता हूँ, अगर कोई बंदा स्पेसिफिकली मेरी वीडियोस के ऊपर ऐड दिखाना चाहता है तो जस्ट मैंने अपना नाम क्लिक करके वहाँ यूट्यूब चैनल के ऊपर जाना है और ये देखिए दो यूट्यूब चैनल के नाम से आ गए हैं। तो इस तरह से स्पेसिफिकली आप प्लेसमेंट्स का यूज़ कर सकते हैं, लेकिन हमने ऑडियंस स्पेसिफिकली हिट की है तो हम प्लेसमेंट्स का यूज़ नहीं करने वाले हैं। और यहीं पे आपकी फाइनल गेम जो है स्टार्ट हो जाती है। अभी मैं आपको पूरा दिखाने वाला हूँ। अभी मैं अपने वीडियो का जो मेरा कीवर्ड है, मतलब जिस वीडियो के ऊपर मैंने ऐड लगाना है, उस वीडियो को मैं यहाँ से फाइंड आउट कर लेता हूँ, क्योंकि एक मेरा वीडियो था जिसमें मैंने आपको बताया था zero point zero one C P B मैंने किस तरह से रीच करवाया था। और अभी आप नीचे स्क्रीन पे टाइम देख सकते हैं, अभी ग्यारह तेरह हुए हैं, मतलब ग्यारह सवा ग्यारह अभी टाइम हुआ है। कितनी देर में मैं इस कैंपेन को अप्रूव करता हूँ। और सेम आपने वहीं पे जैसे वीडियो डिस्कवरी पे ऐड लगाते हैं, आपने सेम उसी तरह से लगाना है। और यहाँ पे मैक्सिमम सी पी बी मैं आपको बताता हूँ कितने के ऊपर ये चल सकता है अभी, क्योंकि बजट सौ रुपये रखा है तो zero point zero seven click करने के ऊपर अभी यहाँ पे बता रहा है कि व्यूज़ नहीं आएंगे। अभी इस पर बता रहा है कि आपका बजट जो है ज़्यादा है, तो मैं इसको ज़ीरो पॉइंट एट के ऊपर ट्राई करता हूँ तो देखिए ज़ीरो पॉइंट एट के ऊपर व्यूज़ आना स्टार्ट हो गए हैं। लेकिन ये बता रहा है कि अगर आपको पूरा बजट स्पेंड करना है तो आपको सी पी बी ज़्यादा करना पड़ेगा। लेकिन जब आप दूसरी तरह से कैंपेन लगाते हैं तो वहाँ पे कभी भी ज़ीरो पॉइंट एट पे ये सारी चीज़ें नहीं चलती हैं। और ज़ीरो पॉइंट टेन के ऊपर तो यहाँ पे चाहे कितना बजट डाल दीजिए वो उसको अप्रूव करके चला देगा। ये देखिए ज़ीरो पॉइंट टेन के ऊपर चल पड़ेगा यहाँ पे। और मैं अभी आपको दिखाता हूँ, अगर आपका बजट कम है तो आप ज़ीरो पॉइंट सेवन एट पे भी आप इजीली इसको रन करवा सकते हैं। सो अभी ऊपर चलेंगे और अपने बजट को कम करेंगे और फिर मैं आपको दिखाता हूँ कि किस तरह से आप इसमें कम सी पी बी पे अपने जो आपका कैंपेन है आप उसको अप्रूव करवा सकते हो। और नीचे बेसिक जो आपका नाम लिखना है, मतलब आपने इस पर लिखना क्या है हेडलाइन वगैरह में। सो पहले मैं आपको यहाँ पे बजट कम कर देता हूँ, क्योंकि हमने हंड्रेड रुपये बजट रखा है और कम सी पी बी में व्यूज़ कम आते हैं रेट से। तो इसी तरह से अभी हम इसको पचास रुपये कर देते हैं और मैं भी आपको दिखाता हूँ यहाँ पे सी पी बी कम करके कि क्या इफेक्ट इसका पड़ता है। क्योंकि दोस्तों अगर आप ये चीज़ सीख जाते हो ना तो फिर आपको यूट्यूब पे ग्रो करने से कोई नहीं रोक सकता है। तो अभी टेन है तो मैं इसको एक कम करता हूँ, तो मैं अभी इसको करूँगा ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो एट। तो यहाँ पे हम देखते हैं कि अभी इसका क्या रिस्पॉन्स आता है। मतलब ये देखिए व्यूज़ आ रहे हैं, ऐसा भी नहीं व्यूज़ हमें आएंगे क्योंकि पचास रुपये का बजट है तो हमें डेली कितने ही व्यूज़ आएंगे, तीन सौ से साढ़े छः सौ के बीच में। और यहाँ पे मैं अभी ज़ीरो पॉइंट नाइन रख रहा हूँ, तो देखिए ज़ीरो पॉइंट नाइन करने पे यहाँ पे पूरा ऑल ओवर सेलेक्ट हो चुका है, डन हो चुका है, मतलब पूरा बजट आपका स्पेंड हो जाएगा ज़ीरो पॉइंट नाइन सी पी बी में भी। और अभी मैं आपको बजट जो आपको दिख रहा है पर उस बजट को कम करके अभी थर्टी रुपीज़ करेंगे डेली का। फिर मैं आपको दिखाता हूँ कि इस पर और क्या चेंजेस आते हैं दोस्तों। मतलब आपको भी ये चीज़ नॉर्मल सी पता है, अगर आपका बजट ज़्यादा है तो और टर्म आपने कम टाइम का ड्यूरेशन रखी है तब आपको बजट हाई रखना पड़ता है। अगर आपका बजट कम है तो आप कम सी पी बी को आराम से उसको रन कर सकते हो। तो अभी थर्टी के ऊपर कर दिया है और अभी सी पी बी को कम करूँगा नाइन ज़ीरो पॉइंट नाइन से और आपको दिखाने वाला हूँ क्योंकि इसके ऊपर भी किस तरह से आपका जो कैंपेन है वो अप्रूव हो जाएगा यहीं से और पूरा भी प्रूफ के साथ दिखाने वाला हूँ। तो ये देखिए ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो एट के ऊपर सेलेक्ट करने के बाद पूरा का पूरा यहाँ पे ये कैंपेन अप्रूव हो जाएंगे, स्टार्ट भी हो जाएंगे। लेकिन वही है कि आपको पूरा बजट इस पर स्पेंड नहीं होगा। यहाँ पे लिखा है सिक्सटी सिक्स इंटू हंड्रेड, मतलब सोलह छियासठ से लेकर सौ परसेंट के बीच में आपका इसमें बजट स्पेंड हो सकता है। और नीचे हेडलाइन में मैंने वही चीज़ लिखनी है जो मेरे वीडियो में है, क्योंकि इसमें क्लिक बेट करवाने का कोई मतलब नहीं बनता है, क्योंकि इसमें जब पैसे ही तब कटेंगे जब हमें कोई व्यूज़ आएंगे। तो अभी एड्स करते हैं ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो वन, मैं यही चीज़ लिखूँगा Google ads zero point zero one secret reveal, क्योंकि मैंने इसमें यही चीज़ बताई थी कि किस तरह से मैंने zero point zero one C P B में मैक्सिमम व्यूज़ लाए थे। और इसके नीचे मैं Google Ads से लिखूँगा और डिस्क्रिप्शन टू में हम सेम वही चीज़ लिखेंगे Google Ads C P B। और क्योंकि हमने वही चीज़ इसमें ऐड करनी होती हैं जो वीडियोस में होती हैं, क्योंकि हर कोई Google Ads पे पैसे लगा रहा है लेकिन वैसा रिस्पॉन्स उस बंदे को नहीं मिल रहा है। सो अभी यहाँ पे क्रिएट कैंपेन के ऊपर क्लिक करेंगे। टाइम आप नीचे नोट कर लीजिए, अभी ग्यारह सोलह हुए हैं। तो कितनी देर में मैं आपको कैंपेन अप्रूव करके दिखाऊंगा, क्योंकि जो दूसरे कैंपेन होते हैं दोस्तों उसमें एवरेज जो टाइम लगता है दो से चार घंटे के बीच में लगते हैं, कई बार बारह घंटे तक भी लग सकते हैं और मैक्सिमम ट्वेंटी फोर आवर्स। तो अभी इसके ऊपर मैं आपको क्लिक करके बताऊंगा कि अभी यहाँ पे कितना दिखा रहा है, मतलब अंडर रिव्यू के अंदर एक गया होगा अभी। तो दस मिनट के अंदर अप्रूव हो जाता है बेसिकली। और ये देखिए अभी वहाँ पे स्टेटस दिखा रहा है अंडर रिव्यू। सो अभी दस पंद्रह मिनट के बाद इसको ओपन करूँगा। सो फिर देखते हैं कि अप्रूव हुआ है या नहीं हुआ है दोस्तों। सो भाई बंधुओं, ये दस मिनट पहले मेरा कैंपेन अप्रूव हो चुका था, लेकिन जो रिकॉर्डिंग की वो फ़ोन में ट्रांसफ़र नहीं हो रही थी, दोबारा इसको रिकॉर्ड करना पड़ा, कुछ एरर आ गया था। सो दोबारा उस कैंपेन को वहाँ पे चेक करेंगे। अभी हुए हैं नीचे आप टाइम चेक कर सकते हैं, ग्यारह पैंतालीस हुए हैं, जस्ट अभी थर्टी मिनट्स हुए हैं, लेकिन दस मिनट पहले का ये अप्रूव हो चुका है। मैं लेकिन रिकॉर्डिंग की वजह से आपको नहीं दिखा पाया। सो अभी जाके चेक करते हैं और अभी आपको दिखाता हूँ। यहाँ पे देख लीजिए स्टेटस अप्रूव्ड। सो दोस्तों आप भी सेम इसी तरह से अपने जो भी कैंपेन आप लगाते हो आप जल्दी से जल्दी पंद्रह बीस मिनट में उसको अप्रूव कर सकते हो काफ़ी ईजी वे में, और आपको उसमें काफ़ी कम सी पी बी में one of the best results आपको देखने को मिलेंगे दोस्तों।
सो दोस्तों आपने सारी चीज़ें आराम से वहां पे देखी कि किस तरह से आपने कैंपेन को लगाना है, क्या क्या चीज़ें अपने ध्यान पे रखनी है। ए टू जेड आप इस तरह से कैंपेन लगाएंगे तो मेरा खुद कैंपेन पंद्रह से बीस मिनट में अप्रूव हो जाते हैं और इसमें आपको खुद zero point four five C P P पे आपको व्यूज आना स्टार्ट हो जाते हैं। लेकिन जो इसकी सबसे बेस्ट चीज़ है कि जिन अकाउंट्स में ये वीडियोस रन हो जाता है तो वन ऑफ द बेस्ट चीज़ है, आप खुद के कैंपेन रन कर सकते हैं, दूसरों के कैंपेन रन कर सकते हैं। अगर कुछ इश्यूज होते हैं, मैं एक चीज़ आपको बता दूं, कुछ अकाउंट्स में ये जो ऐड होता है प्रोडक्ट एंड ब्रांड अवेयरनेस वाला, ये ज़्यादा नहीं चलता है कुछ अकाउंट्स में। तो इसका भी सॉल्यूशन है कि आप अपने फ़ोन में, आपको मैं बता दूं कि आप कितने भी Google Ads के अकाउंट बना सकते हैं। जस्ट आपके लिए एक जीमेल चाहिए होता है, तो आप दो या तीन जीमेल ज़रूर बना लें। अगर एक के ऊपर नहीं चलता है, अगर एक के ऊपर चल पड़ता है ये ऐड, तो वन ऑफ द बेस्ट चीज़ आपके साथ होने वाली है, आपकी लाइफ चेंजिंग मैं चीज़ कहने वाला हूँ। क्योंकि इसी तरह से मैं अपने नेक्स्ट वीडियोस में भी आपको पूरा शेयर करने वाला हूँ कि किस तरह से आप इसमें सही सारी चीज़ें ऑल ओवर कर सकते हैं। और एक चीज़ मैं आपको बता दूं, जस्ट एक छोटा सा पॉइंट ऑफ व्यू है जो मेरे नॉलेज में है Google Ads का। सो, इसी तरह रिगार्डिंग मैंने एक अपना कोर्स बना के रखा है, मतलब उसमें मैंने ए टू जेड सारी चीज़ें एक्सप्लेन की हुई हैं, किस तरह से मैंने अपने जो कैंपेन का सीपीबी था जीरो पॉइंट टेन के सॉरी जीरो पॉइंट वन के पास लेके गया था, और किस तरह से मैं कैंपेन्स अपने लगाता हूँ। मतलब बंदों से कैंपेन नहीं लगते, फ्रस्ट्रेशन होती है, मुश्किलें होती है, मतलब बहुत सारी चीज़ें होती है, कंफ्यूज हो जाते हैं। तो कैंपेन मैंने अपने जो भी मेरा कोर्स है मैंने उसमें सारा डिटेल में बताया हुआ है, आठ उसमें मैंने वीडियोस बनाए हुए हैं, पॉइंट टू पॉइंट बातें की हैं, ज़्यादा मतलब पॉइंट टू पॉइंट और नॉलेजेबल बातें की हैं, जिनसे आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प मिलेगी। एक काफ़ी लंबे टाइम तक अगर आप सोच के आए हैं कि मैंने यूट्यूब पे आना है और अच्छे से पैसे भी लगाऊंगा तो सोच समझ के लगाऊंगा, Google Ads पे लगाऊंगा, सारी चीज़ें करनी है। और एक चीज़ दोस्तों लास्ट में मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ कि अगर आप सब्सक्राइबर्स और वॉच टाइम परचेज करना चाहते हैं, मतलब Google Ads से ऐसा होता है कई बार कि सब्सक्राइबर्स पूरे हो जाते हैं लेकिन वॉच टाइम नहीं होता है। तो वॉच टाइम और सब्सक्राइबर्स का मैंने पूरा डिस्क्रिप्शन में डिटेल में दिया हुआ है कि कितने में कितने आप अगर वॉच टाइम परचेज करना चाहते हैं और उनके लिए क्या कंडीशंस आपको चाहिए होती हैं आपके चैनल के ऊपर। और ये सारी चीज़ें हंड्रेड परसेंट आपके मोनेटाइजेशन में काउंट होती हैं और बिल्कुल सही तरीके से आपके पास प्रोवाइड की जाती हैं। सो कोई भी सवाल है, कोई भी क्वेरी है, डायरेक्टली मुझसे Instagram पे पूछें, आपका भाई आपके लिए हमेशा अवेलेबल है। और जितने भी मेरी प्यारी यूट्यूब फैमिली है, आप हर एक मेंबर मेरे लिए बहुत ज़्यादा स्पेशल है। सो दिल से थैंक यू सो मच आप सभी को। और जिन्होंने प्यारा कमेंट कर दिया है और लाइक कर दिया है, दिल से थैंक यू सो मच, क्योंकि मैं किसी को कभी नहीं कहूँगा वीडियो को शेयर करो, ये चीज़ें करो, दिल से अच्छा लगता है करो, नहीं लगता नहीं करो, और वीडियो अच्छा नहीं लगता डिसलाइक करो, ठीक है, जो दिल से अच्छा लगे वो करो। मैं तो यही चीज़ चाहता हूँ क्योंकि जो आपके ड्रीम्स हैं वो पूरे हों। और finally thank you so much for watching. इस चीज़ को हमेशा ध्यान में रखना, याद रखना, believe in your dreams. Sourav Chandel is equal to believe in your dreams. If you believe in your dreams, everyone can believe in you. और अपना ख्याल रखना। टाटा बाय बाय, मामू जी।